भारत जोड़ो आंदोलन, कर्नाटका चुनाव में जीत और मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में जीत की उम्मीद से कांग्रेस पार्टी अति उत्साहित है। इस कारण से कई बार ऐसा हो रहा है कि इंडिया अलायंस के सहयोगी हर्ट हो रहे हैं। विपक्ष जिस तरह इंडिया अलायंस बनकर फ्रंट फुट पर खेल रहा था, क्या वो जोश ठंडा हो गया है या इंडिया अलायंस की नींव ही कमजोर थी? 2024 के लोकसभा चुनाव और विपक्ष की चर्चा होते ही इस तरह की कई बातें आजकल सामने आने लगी हैं। इधर हाल ही की घटना पर नजर डालें तो कांग्रेस बड़े भाई का रोल तो निभा रही है, पर कुर्बानी देने वाली भूमिका ना अपना कर प्रभुत्व वाली अंदाज में आ गई है। कर्नाटका चुनाव में जीत हासिल करने के बाद कांग्रेस पूरे फॉर्म में है और सहयोगी दल वाली भावना नहीं दिखा पा रही है। शायद यही कारण है कि nitishkumar और ममता बनर्जी जैसे गठबंधन से दूरी बन रही हैं। आज जिस रूप में इंडिया गठबंधन दिखाई दे रहा है, उसमें nitishkumar की सबसे बड़ी भूमिका रही है, इसमें कोई भी संदेह नहीं किया जा सकता है। पर nitishkumar ही कई मौकों पर इस तरह बोल रहे हैं जिससे लगता है इंडिया में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि इसका एकमात्र कारण है कांग्रेस का आत्मविश्वास, पर कांग्रेस अपने बड़े भाई की भूमिका ठीक से नहीं निभा रही है। इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।